हाई मैं हूँ जोया खान और आप मुझे देख रहे हैं वोश्पूरी बाते पे उसक Дав召ाई बाते पेड को सी घसके साइब के रहे हैं, लेवो बकी ह्याई तोपक जाई घ्याए मैं हैa वोश्पूरी आपकान, दिर में हो Might यह कि अो खोल कि आंपे जह ईंपे रहादरोा झाल झाल प्रोजेट के बारे में लापो में हमार घौजी किस दरगा प्रोजेक्ट चार्ट में हम साइज है प्रेट को लेकर एक तो मैं आज यहां पर इसलिए आया हूँ के हमारे जो मिस्रा जी है उनके साथ में मेरा बहुत पुराना रिलेशन है उन्होंने मेरी एक फिल्म थी मनोरामा सिक्स फीट अंडर जिसके लिए उन्होंने गाना लिखा था और गाना बहुत ही सुपरीट उस टाइम पर रहा था तो उसके बाद भी उनके साथ में काफी रिलेशन रहा है कुछ न कुछ हमने साथ में काम किया है और उसके बाद वो बड़े राइटर स्क्रीन प्लेयर राइटर और डायलॉग राइटर होए फिर डिरेक्टर भी बन गए और आज वो पहली बार एज अपर प्रोडीउसर भी आ रहे हैं तो प्रोडूसर डिरेक्टर एक्टर तो शायद मुझे पता नहीं कितनी फिल्मों में काम किया है लेकिन हर फिल्ड में मने वो माहिर है और उनको आज विश करने के लिए मैं यहां पर आज आया हूं आप लोगों के सामने हूं और मेरी यह सुप कामना है कि यह फिल्म सुपर सबसे पहले तो मैं अभार प्रड़ करना चाहूंगा जितने हमारे मतलग बड़े लोग यहां पर उपस्तित हुए हैं शेवारू वीडियो के मालिक कितन भाईया आया हुए हैं तो यह सबसे लिए मेरे लिए बहुत बड़ी उपलब दी है और मनुझ भाईया यहां उपस् दस्वारण फिल्में किये हैं तो यह द्यू था आपको एक्टिंग करा था आप मुझे करका अब सबस्ता संजोग क्या बहुत बड़ा बना है कि यह मुझे एक सुआध फिल्म में डारेट किये थे एक्टिंग एस एक्टर तो आज एक महिट करने वाला हूँ तो यह भी ए पन है और खुड़ा सा डर्वी एक डारेटर जब को डारेक्ट करना कितना मुश्किल होगा लेकिन मुझे मालूम है कि मदद करेंगे मेरा और गौपाल भाईया बनारस के हैं और एक्टर है सिंगा रही की कशकर साथ फिल्में आ चुकी है और इसमें फिर हम लोग साथ में जोड़े हैं दो हीरों की कहानी है दो भाईयों की कहानी है कहानी प्रिष्ट भूमी पे है दो भाईयों के प्यार के की प्यार तो दो भाईयों में बहुत होता है लेकिन शादी के बाद प्यार जब वाइफ आ जाती है तो कैसे केला में बदल जाता है लेकिन एक भाई के प पुरा परिवारिक पृष्ट भूमी को पकड़ा और कहानी में कैसे ट्विस्ट आता है कि यह छुड़ी सी गलत फ़मी में कैसे दो भाई अलग हो जाते हैं फिस गलती का जब भाई को एसास होता है वह उसके पास जाता है तो वह हमारा क्लाइमेक्स हो मैं नहीं बता सकता है परिवारिक क्या होता है जब उसको लेने जाता है तो उसके इसाम पर अपना प्रिश्छ lines रहें कि हम बनारस के में रहते हैं कि नहीं भोषपुर जहां तो भोजपूरी का उर्जिन है उस परिवार से ही हम बिलॉंग करते हैं तो भोजपूरी तो हमारी रग रग बसी है और खुशी इस बात का है कि गायकी तो हमारी बहुत इन से चल लेती है चुटी बड़ी हमने सदाड फिल्में की है लेकिन हम धन्यवाद दिना चाहेंगे हम अपने लेखर का और डारेक्टर सुरेंदर मिस्रा जी का जिन्होंने इसमें मुझे एक लीड रोल दिया तो तु इन्हों पताया थे कि दो साथ बात दिना चाहेंगे हम सर को भी कि उन्होंने कम से कम हम बच्चों को आगे पढ़ाने के लिए आगे आए और हमारे सर जी हैं सामने सभी लोग आये हुए और जितने भी हमारे मीडिया करवी है और छोड़े भाई सबको हम धन्यवाद देना चाहेंगे कि ये जो में नदिया के पार हुआ करते है और इसमेह नहोंने ये दिया है कि बटवारा जैसे होता है तो आप दिवाल बाट लोगे लेकिन आप दिल और दिमाग कैसे बटो कैंकर Efitof Nat Someone can है हम चाहेंगे आप सब कासी राद अप प्यार मिले और यह हमारी फिल्म सफ़ालों सबसे पहले आप सभी दर्सकों को मेरे नमस्कार मैं सबसे पहले थैंक करूंगा सुरिंद्र जी को कि उन्होंने सोचा इस बारे में मैं एक डिरेक्टर काम करता हूं तो एक दिन मुझे बो करते हैं तो लाई कहानी बहुत अच्छी है इसलिए मैंने हावी कहा किया करते हैं और उसके बाद केतन साराय थैंक्यू सब्सक्राइब अगली फिल्म कर रहा हूं तो मेरे बड़े भाई हैं उनका भी आशिरवाद रहा कि वह बुले कि उनको भी बने सुनाया उनको कि बही यह है सुन्दर जी को बहुता है मुझे अप्सा करेंगा तो सुटिंग शेडूल हम लोग मार्चेंड में प्लान कर रहा है जहां करने वाने शुटिंग मैं बनारस का तो सोच रहा हूं अभी अभी फिलान दिमाग में बनारस ही है और और जोकला कारें उनक्या रही बता द कोई रिजन नहीं है वहाँ मुझे डगता कि वहाँ जो हम कल्चर दिखाना चाहते हैं वह सुविधाय मिल जाती है जैसे मुझे बेल गारी चाहिए ट्रेक्टर से यह हैंड पैम्प चाहिए तो वह सारी सुविधाय कल्चर का वहां मिल जाता है बस इसलिए और के खलियान पूर्जिनल मिल जाता है आटिफिसियल कुछ नहीं मिलता है तो हलाकि उसमें निगेटिव कर रहे थे लेकिन बहुत अच्छा किये थे तो जो मेरा पात्र था ना इतम सोबर पात्र था तो मुझे फर्फेक्ट लगा कि इसके लिए वही बेटर है हम अगिए अभी अंडरकास्ट है सग्रेडेव सभी एव श्रीट देंगे कुछ बढ़ियां अब फिल्म के गाने काटेंगे शुरू करेंगे मिजी जक्तर भी फैनल लइकिया आग अज मुरूद के रखने कुछ खास है बजा जो आज खास होजए है कि आज हमारे जो हीरो ह है अज इनका जनम दिन है क्या वात है अपनी पाचान हम अपने करा से अपने उसे देते हैं हम उम्र को आगे आरे नहीं देना चाहते हैं हम हमारा काम हमारा आवाज हमारा दबंगी बुलेगा फिल्म जाए कि अभी तो श्टोरी सुनाई गई थी काने उगर चुकि हम खुद ही सिंगर भी है तो जो गाने जिदने चाहें कि हम से गवा सकते हैं और हमारे जो सब आठी हीरो हैं अजे जी मजे मजाए कलकार हैं तो हम सब मिल उलकर किस चीज बे आप जिसम अभीने भी कर रहे हैं सौं करा लेंगे हमारे डारेक्टर बड़े मजे मजाए हैं बड़े मजे मजाए करा लेंगे हम लोसे कुछ भी हम एक यह दिना चाहेंगे हम चुकि हम जो हम इस्टार्ट कर रहे हैं सरस्थी के बड़ी किरपा है हम दो लाइन हम वही बोलना चाहेंगे कि हम सबके प्रेम है आवाज है यही समर जाए हम वही दो लाइन हम आपसे बोलना चाहेंगे मा सरस्थी के ही किरपा से सारे लोग जूटे हैं कि है हनसे वाही नी बिड़ा वादी नी सुन लो हमरी पुकार रीदी सीदी बिंद्या के दाता मही माय अगम या पार कि यह फिल्म हो हमारी सफल हो और सारे लोग जूट करके इस फिल्म को सफल बनाए है सब कासी बात बात धन्य बात अब बड़ी कंपनी चला रहे हैं भुष्पुरी के लेकर आपको सूच क्या आइस बड़ी कंपनी तो नहीं हम वीडियो कंपनी चला हैं जो सबसे ओल्डेस कंपनी है नाइटीन सिक्स्टी टू में शिमारू का जन्मा हुआ था और आज की तारिक में सबसे बड़ा जो कैटलोग है हिंदी फिल्मों का वो हमारे पास ही है और हम जैसे अब डे बाई डे जियो सिनेमा का पैनिट्रिशन होने के बाद में डिजिटल टेकनोलोजी आने के बाद में रिजिनल सिनेमा का जो डेवलोप्मेंट हो रहा है उस सिनेमा को हम ध्यान में रखते हुए हमने पंजाबी, मराथी, गुजराती, भूजपूरी ऐसे काफी हमने सेटलाइट चैनल सुरू करने का भी निश्चे किया है, कल ही हमने मराथी की शिमारू मराथी बाना लॉंच की, जो फ्री टू है शिमारू मराथी बाना सेटलाइट चैनल है, वैसे हमारे 35 डिटीए चैनल से हैं जो अल्रेडी एर टेल टाटासका है और उस पर चल रहे है, तो भूजपूरी भी हमारा वीज कुछ प्लानिंग तो है नहीं, अल्रेडी यहां पर मजे हुए लोग बैठे हुए हैं और जुनने काफी काम किया हुआ है, हम उनसे या लाइसेंसिंग करेंगे या एक्वेजिशन करेंगे आपके तक बात है जिसे आप हिंदी फिल्मों के जाए तक राइट देक राखे हुए है, बोत्तुली सिनेमा के बार, आपकी सोच क्या है? देखो हर सिनेमा में इस तरीके से होता है कि चेंजिस आते रहते हैं, नयापन रहना ही चाहिए और जो हाला, आज जो एक स्टांडर बदली हो गया है फिल्मों का, एक एक्स लेवल की सिनेमा लोग देखते हैं थेटरों में जाके नहीं तो वो देखते नहीं हैं, तो कुछ नयापन लाओगे और अगर आप अपने आपको सुधार होगे और एक लेवल तक फिल्मों को बनाओगे तो आपके लोग तो आने वाले है थेटर में, उसमें कोई शक नहीं है, शायद ऐसा है कि जो पहले थेटरों में लोग आते थे वो नहीं मिले, पर यहां पर जो डेव पाइडे ग्रो हो रही है और सिनेवा तो बढ़ने वाला ही है, इसलिए कि अगर आप अच्छा कॉंटेंट मनाओगे तो लाइफ टाइम चनने वाला है, थेटर की बाद ऐसी होती है कि थेटर में लोग देखो अकसर सपने देखने जाते हैं और उस सपनों में अगर आपको लाइफ वाली चीजे मिलती है देखने स्क्रीन के ओपर, तो नैशरली थेटर में जाओगे, लोग क्यों सलमान की फिल्में, अजे की फिल्में और इनको देखने के लिए थेटर में जाते हैं, क्योंकि उस फिल्मों में ज्यादा खर्चा होता है, आपको ग्लैमर दिखने म मिलता है, आपको म्यूजिक अच्छा देखने मिलता है, तो थेटर में तो 100% लोग जाएंगे, अगर आपने अच्छी और बड़ी फिल्म बनाई है, है तो सही, लेकिन दीरे-दीरे डेवलोप्मेंट होने वाला है, अज़ा जी, अभी आपकी फिल्म, उठागे, जैसकों स अज़ा देरेक्टर आप हैं, और हीरो अज़े सुन्द जी के डेक्टर में करनी जा रहा है, तो कुछ बीट कर तो नहीं हो जखती है, नहीं डेक्टर बहुत सेमिलर सा जॉब है, थोड़ा सा कैमरे के पीछे चले जाते हैं, तो डेक्टर बन जाता है, अदर्वास कहीं नह जिन्दा होता उसमें, तो अएसे इरो भी आपी फिल्म आ चुकी है, आ चुकी है, जेसे कौन को नज़े बताएं मदर्पको, एक तो नतुनिया पे गोली मारे थी, बहुत पहले मैंने बनाए थी, 2011, गोली लगी थी उस टाइम पे तो लगी थी, उस टाइम पे एग्जैक् जी तो मतलब वो फिल्म ही मतलब भुश्पूरी की पूरी नहीं होती है, अगर आया जी नहों तो बड़ी बात है, आप सबी को जो है, नए वर्ष की हादिक शुप कामना है, सब नहीं दौाएं कि सभी लोग जो है, नए साल में कुछ अच्छा करें, और हसते रहे, खेलते आज एक फिल्म का मुरद इसका नाव है लाखों में एक हमारे भौजी आपके बगजी है, वाप प्रेप, हाँ तो यह लाखों में खाएं भी, देखने रहे हैं, भाईया भी जो है हमारे करोडों में एक है, और भाईया से हमारे आज के नहीं है, पुराने रिष्टा है, औ और फिल्म से नहीं, हम लोग जो है, आउटर फिल्म आउटर इंडेस्टी से भी हम एक बड़े भाई का रिष्टा है, और बड़े भी ऐसा अमेशा बाचीत होती रहती है, और बड़े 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 फिल्मों में राइटिंग किया, अच्छी ची कहानिया दिया, और जा अच्छी के साथ कहानी के साथ बहुत नयाय करता है, क्योंकि जब एक राइटर जब कहानी लिखता है, तो एक एक करेक्टर में वो घुषता है, तो मुझे उमीद है कि सुरेंदर भिया जो है, जिस सोच से इस स्टोरी को लिखे है, उस को जो है, वो कैमरे के माध्यम से स्क बिल्कुल आयाज ने जो कहा, वो बिल्कुल सही है, सुरेण जी बहुत अच्छे राइटर है, डिरेक्टर है, मैं भी इनको आज से नहीं, करीब 10-15 साल से जानती हूँ, और चुकि भोजपुरी में इतना दौर देख रही हूँ, आज का भी हो, पुराना हो, हम सब मिल चुल जिसके बारे में मैंने सुना, और मैं चाहूंगी कि नया वर्ष सबके लिए मंगल में हो, तरक्की हो, सबका इश्वर भला करें, और भोजपुरी इंडस्ट्री में इस तरह का सब्जेक आना आपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्यों है आज? बिलकुल, बिलकुल, औ और होना भी चाहिए, तो आप सभी को नया वर्ष, बहुत-बहुत मुबारक हो, बहुत सारी शुप काम है, तैंक्यू, और कोई साहाद? अजय जी के बारे में यही कहूंगे, कि यह तो बहुत बुराना संबंध है, यारो, जिसे आपने कई सारे फिल्मों में देखा होगा, अजय की पहरी फिल्म से लेकर के, मेरे ख्याल से मैंने गवन्मा लई जाया, आजय जितनी भी उसके बात की फिल्में है, सब्वीज में अजय जी एक बहुत अच्छे डिरेक्टर है, इसमें कोई दो राय नहीं है, बहुत अच्छे अक्टर है, यह आप सभी लोग धीरे दीरे और देखते जाएंगे, हम तो जानते हैं वो अक्टर हैं, क्योंकि मैंने उनसे गवन्वा लई जा राजा जी किस टाइम से उनको ज जानती हूं, और मैंने जो यह 15-20 साल का सफर भोचपुरी इंडस्टी में दिया है, और करीब नहीं कुछ 2-500-300 के करीब मैंने फिल्में की, तो मेरे जो भी साथ ही कलाकार रहे हैं, जो असिस्टें में रहे हैं, आज डिरेक्टर हैं, ने सब ने उच्छाई किया, तो आज सुकामनायत देने ही हमाएं यहां पर, हमारे सुरंदर मिस्रा जी, हमारी पहली फिल्म चलत मुशाफिर मोली हो, दोजार पांच में मैंने की थी तीनेश जी के साथ, उसके राइटर, स्क्रिन प्ले डायलोग उनों लिखा था, काफी छोटे भाई की तरह हैं, और इस फिल्म में हमारी बहु तुल्ले अगुशा मिसरा प्रडूशर हैं इसमें, तो सिर्फ उनको ब्लेसिंग देने आया है और इतने भी स्टार्स हैं इसमें, गोपाल जी हैं, अजय श्रेवास्तो भी छोटे भाई की तरह हैं, उनकी डायरेक्शन में कई फिल्म में हमारे इस्टूडियो में पोस्ट प्रडूशन के लिए आई थी, मैंने देखा बहुत अच्छी, लास्ट पिक्चर प्रवरिस ब में आया हैं कि उनकी पिक्चर अच्छी हो, टाइडल से यह है कि काफी साफ सुत्री, समाजिक फिल्म बनाने की कोशिस लो करेंगे, और डेफिनेटली उसमें सक्सेस होंगे, यह बलेशिंग है हमारा, पुरी टीम को हमारे तर से बहुत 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 धेर सारी बदाई, में को, अजय डिरेक्टर को काम कर रहा है हमारे साथ में, इसमें अजय एक्टर काम कर रहा है, उन्हें भी बहुत दिल से सपोर्ट है, बदाई है, कब से शुरू हो रही आपके फिल्म तो 27 से शुरू हो जाएगी, हमारी पिक्चर कौना और तमाब जी किराय पे हैं, दो प उन्हें पिक्चर का डायटर सुनिदर मिस्राही है, और डायग्टर अजय श्रिवास्तो, अजय एक्टर भी काम कर रहा है मारे जिएमें, तो 27 से अमनों जादकन में सुट कर रहा है, और पुरी पिक्चर होइपे करने वाले है, सब से पहले तो यह कान चाहता हूं कि फिल् सबको सबको मालूम है तो यह अपने आप में कहने कि उस चीज को यह एक सुरोध बनता है और चीज़ डफरेंटली वह फिल्म हीट होगी सेकेंड़ी एक बाते कहना चाहतु हूं कि जिस जगह मुहरत कर रहे हैं इस जगह में हमारे प्रजेश पांडी जी थे उनका एक बड़ खुद तो फिर इंका जीए बने घोंगे ऊज़िए कि अधिए खलनायक निए हमारे साथ निलोग साथ काम करने कम इला मुझे बुछ सवे मुझे बोट आं मुझे मुझे मेरा कलनायक ऐसा कहें कुछ निए जो चरित्र जोबी अभी देखिए ओन एक फिल्मी में हीरो का काम तो सवाल कौन क्या कर रखा करा क्षर हम गई हैं को समाज को क्या दे रहे हैं आपने माद के माद्धिम से एक्टिंग के माद्धिम से यह से मारे मनुझ जी है का नाम शुरूर से यह नहीं इस वह फुरी फिल्मों का सेकेंस टाइम जब उनका जब जीवन शुरू हुआ था उसी दर्वियां सेगेंड फिल्मिन की आयती चलत मुसाफिर मोहिल्यू है वह टाइम यह था कि जब सुरात में सीनिया चल रहे तो मनुझ जी का योगदान जो फिल्म इंडिस्ट्री में और आज भी जो चल रहा है यह किसी से छपा नहीं है और सबसे को सबसे बड़ा फुर्दार हुता हुटा वह का म करता धाइप यार ओं जो की प्यारों का का है यह थे इतना महतुपूर गाम होता कि आपकी बीच में लिए जाना उनको त्शे ग्लोरिफाइव कर के सम्झाना शॉट में ट्रेलरी टीजर क्या चिज होता है और विवे हमार कि थोड़े दिन पेले हमारे बेस्ट प्यारों का वार्ट भी राता हुआ था मेरे संजे भूशन जी के लिए तालिया बजाईगा कि यह हमारी खुशनेशिप है कि हम हम उनके साथ बैठे हैं और हम के लिए शुब कामना करते हैं और एक बार ताली बजाना चाहूंगा कुछ चाहूंगा कि मैं तब उनके बारे में तो कुछ कहीं नहीं सकता हूं शब्दीन मनुझी नितना कहीं के बारे में कह दिया है मैं उसको जसको एक नसीव कर वन बातों को और सुने मिस्टाइजी जो लिखते हैं उनकी लेखनी में जो ताकत है जो कलम में जो कि शक्ती है वो जो कि आपके आती है और डिरेक्टर उस पर्दे के मदे के मादिम से पर उतारता है तो चीज अपने एक बड़ी खुबसूरस होती है तो मैं शुरंद्र मिश्टा जी के रवी तहलिया चाहूंगा आपसे अपने कि अपने की शुब कामना हमारी खुब कामना की फिल्म की एम एवे और तो ये भौ जी कि रदार में आप भुझपूरी की किशा में इत्री को देख ज़ाए है इतल लग कि इनुआ है मैं मतर्व शॉक हो गया तो ओश्ट्म हो बात में डिरेक्टर के तुम से विल्म के स्क्रिप्ट के सबसे हैं यह थोड़ा सस्पेंस एज रहा सा तो कास्टिंग एक ऐसी चीज होती है कास्टिंग बहुत ही तमाम लोगों के वरेशन साब से स्टोरी को उसको समझ के क्या के ट्रेट्मेंट किया गया हो सोच किया जाता है हमारी फिल्म हाँ यह खाले की दूर मुकदर के साथ में एक फिल्म है वुद्व हैं दूसरा भी हां था थक कि अभी है विमने कर दीग कंपेट किया पहन जी के साथ में अब एसीना जी कि एए निशान जी कि फिल्म है तो चलतारता थए थोड़ा बहुत मतलब वहीतो हुत दो नहीं भी जाते हैं सबसे बड़ी वाद है कि हम लोग एक ही रूम शेयर करते हैं यह और अयास भाई के लिए भी एक मैं तालिय चाहूंगा कि एक बहुत बहुत बैतरी इंसान है कलाकर के लावा मुझे लगता में कुछ आदे बोल दिया तो अगला कुश्चिन आप मेरी शु अगले तो देखते थे अब इधर लगड़ाया देखेंगे अब हमारी हिस्ट्री कुछ अलग है बहुत पहले 14 सल पहले हम सन्यास लिये और उसके बाद गुरुजी के आदेश पे मरीकरे का गाट पे रहें काफी दिनों तक गुरु श्रीवेद प्रिकास और हम इस समय हमने सन्यास लेने के बाद गुरुज के आदेश के बाद प्रभु प्रेम मिशन एक संगठन हम लोग ने बनाये हो जी तो प्रहु प्रेम मिशन के अंतरगत हम 36 गर विहार यूपी और इधर एंपी में भी काफी हमारा विश्तार है प्रभूट एमिशन का और बंबे में भी इसका विश्तार हो रहा है सुरेंद्रमिश जी हमारे सिस से भी हैं काफी लोग यहां पर इंडिस्ट्रीश में हैं तो इसलिए टाइम नहीं मिलता है भोजपुरी फिल्म या कोई भी फिल्म के लिए तो अब चुकि ऐसे लोग हमारे साथ जुरे हुए हैं तो देखेंगे अपने लोग जब उसका काम करते हैं तो उस पर आशिरवाद भी देंगे और फिर देखना परेगा स्वामी जी पूरा भोजपुरी इंडस्ट्रीश को अशिरवा दीजिए जी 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 सब को सबका साथ सबका विकार सब के प्रति हमारा चुकि हम लोग तो नहतं हमारी आगे बढ़े बरनाहीं कर नाम हो चुकि संत और भगवान में कोई बहुत अंतर नहीं होता है कि वह फूर्वान के लिए का गया है कि समा रवेश बूतेशु नहमें देश्योंस्ती न परिया कि मेरे लिए सबस्त जी में बराबर हम रहा है मिरे लिए ना को य। इसलिए रिखते प्रती हम संद संद संत के जी उससे बोलना है अधिकार से कि फूरे मानो का कल्यार हो और सबट कल्यार हो और साथ लोग के आप लोग पी आज़य कि आप समाज में बहुत अधिक होती हैं तो इसलिए आप लोग भी अच्छा वर्क करें अच्छा काम करें दिल से करें तमाम सब लोग आए में जो सब बुश्परिंडर से जुड़े हुए है प्रेस वाले हैं हमारे एक्टर एक्टर जो लोग तो सब को अशिरवाद दें हैं प्रस्तान करने वाले हैं जाड़कन की और तो पिक्चरे गाने सारी चीज हो चुकिये तेयारी अब जाड़कन जाएगा और 27 समलों का सुट सुरू हो जाएगा क्लिम का स्टार जो है दमाद जी दमाद जी किराय पर है इसके लिए यस कुमार हमरे एक्टर है फिर मैं खुद उसमें काम कर रहा हूं साथ में इसके लिए अजय सिवास्तु डारेक्टर है और एक्ट्रेस कल हमारी फाइनल हो जाएगी बाकी सारे क्रेयदार फाइनल है जो एक एक करके हम सब नाम बताएंगे जो मेर मुख्र चोटे बावा दे रहे हैं हमारे पिक्चर में तरी हम अभी ओपिन करना नहीं चाहते हैं हम चाहते हैं कि हमेडिये और वर्पूर कोमेडी है और एक परिवारी पिक्चर है जो आप काफी इंजुआय करेंगे जब मेरे छोड़े मेरा यह अभी आएक कि खाय सक्षा कि हमारी बोजपूरि एंडस्टीर पिक्चर बने और अच्छी पिक्चर बने और हम यह आसा करते हैं कि हमारे जो भी दर्सक हैं जो पिक्चर को जाकर होल में ठेटर में देखके मतलब जैसे आज हमारे यहां बॉम्बे में मराथी पिक्चर लोग जाके हॉल में देखते हैं फैमिली के साथ तो हम वो फिल करना चाहते हैं कि हमारे मतलब भोजपुरी पिक्चर को भी लोग अब जाके ठीटर में देखें पूरे फैमिली के साथ तो हम पिक्चर ऐसा बनाएं कि तमाम दर्सक जो भ जो एको जो अफसे प्याजने अफ्याध बेल करें।